Hello friends, आज फिर से एक नया video और फिर से एक बहुत ही ज़बरदस्त बिल्कुल अलग चीज़ की चर्चा करेंगे। एक चीज़ ये जान लीजिए, सारी दुनिया में जो सारा खेल है वो ह्यूमन ब्रेन का ही है। वही चीज़ है जो अलग जितने भी इंसान हैं उससे मनुष्य को अलग करती है। आप अगर एम्स दिल्ली में जाके देखेंगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है कि चारों वेद, अठारह पुराण, ये सब इसी दिमाग में समा, पूरा ब्रह्मांड इसी दिमाग में समाया हुआ है। तो आज उसी की हम बात करेंगे जिसकी जानकारी शायद ही किसी को हो। एक बड़ी अमेजिंग चीज़ है। देखिए, भगवान कृष्ण को तारक ब्रह्म, पूर्ण ब्रह्म का दर्जा दिया गया है। सोलह कलाओं के वो महारथी थे। उन्होंने जो ह्यूमन ब्रेन का यूज किया है वो 92 परसेंट किया है, मतलब कि जो होल नेचर है उसका यूज पूरा नहीं कर पाए। 92 परसेंट पे सबसे हाईएस्ट जो माने जाते हैं वो भगवान कृष्ण माने जाते हैं, क्योंकि दो चीज़ें उनकी जो दूसरे लोगों से उन्होंने बहुत अलग किया था, वो एक था बांसुरी बजाना और साथ में दूसरी चीज़ था जो गोपिकाओं के साथ उनका डांस होता था। इन दो चीज़ों ने बहुत ही ज़्यादा अलग किया हुआ था। तो इसका उल्टा मत समझिएगा कि गोपिकाओं के साथ डांस करने में बहुत ज़्यादा ह्यूमन ब्रेन का यूज होता है, जहाँ पे मेंटल डेवलपमेंट होता है। सेकंड चीज़ जो होती है वो भगवान राम माने गए हैं, जिन्होंने 90 परसेंट ब्रेन का यूज किया है, 89 टू 90 परसेंट यूज किया है। जो सेकंड पे भगवान राम आते हैं। थर्ड पे गौतम बुद्ध आते हैं, जिन्होंने 82 परसेंट ह्यूमन ब्रेन का यूज किया है। इसके बाद जो और लोग थे बहुत पीछे हैं। ह्यूमन की बात किया जाए तो एक नाम सुना होगा एल्बर्ट आइंस्टीन का, ग्रेटेस्ट साइंटिस्ट हैं, greatest person of the human being हैं। हमारी जो जितनी भी अभी तक की मानव सभ्यता है उसके सबसे श्रेष्ठ इंसान माने गए हैं एल्बर्ट आइंस्टीन, जो कि एक फिजिक्स के साइंटिस्ट थे। वो 9 परसेंट उन्होंने यूज किया हुआ है। सोचिए ईश्वर और मानव में कितना बड़ा डिफरेंस होता है। और यहीं पे एक सबसे अमेजिंग बात है बता दें कि जो ह्यूमन की लिमिट बताई गई है वो 16 परसेंट बताई गई है। कहने का मतलब ह्यूमन अगर मैक्सिमम से मैक्सिमम और जा सकता है तो 16 परसेंट है, वहीं तक बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है। एक आईएएस बनने के लिए सभी लोग जानते हैं आईएएस सर्विस होती है, वो बनने के लिए अराउंड three to four percent brain की ज़रूरत होती है। अगर आपने इतना दिमाग का यूज कर लिया तो आप आईएएस बन सकते हैं। फोर टू फाइव परसेंट में एक अच्छे लीडर बन सकते हैं। टू से टू पॉइंट फाइव परसेंट पे एक अच्छे इंजीनियर या डॉक्टर बन सकते हैं।
तो ये लिमिट है जो जितने पे यूज करने पे आप success पा सकते हैं। और सारा खेल जो सफलता का एक खेल कहा जाता है वो एक्चुअल में इसी ह्यूमन ब्रेन पे ही डिपेंड करता है कि कितना आप दिमाग का इस्तेमाल करते हैं, कितना आप mental Power बना के रखते हैं, उसी पे बस सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो आप अपने आप में वैल्यूएट कर सकते हैं कि आप कितना दिमाग का यूज करते हैं, उसी अनुसार आपको success भी मिलेगी। Thank you.